Hello guys, this is Nancy and welcome to the official YouTube channel of digi classroom. आज हम इस वीडियो में जिसके बारे में पढ़ने जा रहे हैं वो टॉपिक है Human Blood. और Human Blood के बारे में हम सब ने कहीं ना कहीं थोड़ा सा पढ़ा होगा कि ब्लड, ये तो हमें पता ही है, देखने से ही पता चलता है कि ब्लड किस कलर का है या वो किस स्टेट में है। स्टेट से मेरा मतलब वो सॉलिड में है, वो लिक्विड में है या वो गैस में है, हम सब जानते हैं, ठीक। तो आज हम पढ़ेंगे कि ब्लड क्या है, उसकी कॉम्पोजिशन क्या है, उसमें यूज़ होने वाले कंपोनेंट्स कौन से हैं और उनके फंक्शंस क्या हैं, क्या-क्या वो कंपोनेंट्स हैं और क्या वो फंक्शंस को परफॉर्म करते हैं, या ब्लड का क्या फंक्शन है, वो हमारी बॉडी में किस तरीके से हेल्पफुल है, क्या-क्या काम करता है हमारी बॉडी के लिए, वो सब आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले याद रखिएगा, इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और आने वाली वीडियोस के लिए अगर आपको नोटिफिकेशन चाहिए तो बेल आइकन को दबाना ज़रूर याद रखिएगा। चलिए बात करते हैं हमारी आज की इस वीडियो की। ब्लड की अगर हम बात करते हैं, सबसे पहले अगर हम बात करें इंट्रोडक्शन ऑफ ब्लड। ब्लड को अगर हम डिफाइन करें तो ब्लड को हम जनरली डिफाइन करते हैं सिर्फ तीन वर्ड से, which is fluid, connective tissue या तरल संयोजी ऊतक। ब्लड को जब भी हम डिफाइन करते हैं तो हम कभी लिक्विड वर्ड यूज़ नहीं करते, हम उसकी जगह जो वर्ड यूज़ करते हैं वो है फ्लूइड। फ्लूइड हम इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि ब्लड अकेला लिक्विड नहीं है। लिक्विड का मतलब एक ऐसी चीज़ जो सिर्फ लिक्विड है, उसमें किसी तरीके के और कंपोनेंट्स ऐड नहीं है। मगर फ्लूइड एक ऐसी चीज़ है जिसमें लिक्विड और गैसेस दोनों का ही मिक्सचर हमें मिलता है। फ्लूइड एक ऐसा कंपोनेंट होता है जिसमें लिक्विड और गैसेस का मिक्सचर होता है, जैसे कि हमारा ब्लड। ब्लड में लिक्विड है, हम सब जानते हैं, मगर ब्लड में लिक्विड के साथ साथ बहुत सारी इंपॉर्टेंट और भी कंपोनेंट्स हैं, जैसे गैसेस है, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, या फिर हम कह सकते हैं कि अदर कंपोनेंट्स जैसे कि ग्लूकोज है, प्रोटीन है, ये सब कंपोनेंट्स भी ब्लड में कुछ परसेंटेज इनका अमाउंट होता है जो कि हमारे ब्लड में प्रेजेंट होता है। इसलिए हम इसको लिक्विड कहने की बजाय किस तरीके से डिफाइन करते हैं, फ्लूइड कहकर, ठीक है। याद रखिएगा ब्लड क्या है, एक तरह का फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू। अब अगर हम कनेक्टिव की बात करें तो हमें पता है कि कनेक्टिव क्या होता है, जो चीज़ों को आपस में कनेक्ट करके रखता है। ब्लड हमारी पूरी बॉडी में फ्लो करता है और हर पार्ट को एक तरह से एक दूसरे से कनेक्ट रखता है। टिश्यू की अगर हम बात करें तो टिश्यू क्या होती है, उत्तक जिसको हम हिंदी में बोलते हैं, या टिश्यू को अगर हम कैसे बोलें, टिश्यू होता है ग्रुप ऑफ सेल्स, ठीक। ग्रुप ऑफ सेल्स की अगर हम बात करें तो टिश्यू होते हैं ग्रुप ऑफ सेल्स। सेल होती हैं कोशिकाएं, जो कि हमारी बॉडी का एक बहुत ही छोटा पार्ट होता है कोशिका। जब वो उनका समूह बनाते हैं या उनका ग्रुप बनाते हैं तो उससे मिलकर क्या बनता है, टिश्यू।
ठीक, तो ब्लड एक तरह का फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू होता है, यही इसकी डेफिनेशन है। आगे अगर हम बात करते हैं ब्लड की पीएच वैल्यू की, मैंने आपको इंट्रोडक्शन लेक्चर में भी बताया था कि पीएच एक ऐसी टर्म होती है जिसको हम बोलते हैं पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन आयंस। हमें पता है हम एच पॉजिटिव एसिड के लिए बात कर रहे हैं, ओ एच नेगेटिव बेस के लिए बात कर रहे हैं, तो किसी चीज़ में कितने कंपोनेंट्स एच पॉजिटिव आयंस हैं और कितने ओ एच नेगेटिव आयंस हैं, या कोई कंपोनेंट कितना एसिड है या वो कितना बेस है, कितना वो अम्ल है या वो कितना क्षारक है, ये डिपेंड करता है उसकी पीएच वैल्यू पर। तो अगर हम बात करें ब्लड की पीएच वैल्यू, ब्लड की पीएच वैल्यू कितनी है? 7.4। अब देखो, अगर हम बात करते हैं पीएच स्केल की, जैसे ये हमारे पास पीएच स्केल है, पीएच स्केल का मिडल पॉइंट होता है 7, यहाँ होता है 1, यहाँ होता है 14। ठीक, ये पीएच स्केल है। इस 7 से हम जितना कम जाते जाएंगे उतने ज़्यादा एच पॉजिटिव आयन या उतनी ज़्यादा एसिडिटी बढ़ती जाएगी। इस 7 से हम जितने ज़्यादा जाते जाएंगे मीन्स ओ एच नेगेटिव आयन या फिर हम कहें बेसिसिटी बढ़ती जाएगी। अब हमारे ब्लड की पीएच वैल्यू कितनी है? 7.4। 7 होता है न्यूट्रल पॉइंट, ठीक, क्योंकि एसिड और बेस जब मिलते हैं आपस में तो वो न्यूट्रल बना देते हैं। तो 7.4 हमारी ब्लड की अगर वैल्यू है तो वो 7 के बिल्कुल पास है, मगर वो किस में आती है? बेसिक में आती है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो ब्लड होता है वो स्लाइटली बेसिक इन नेचर होता है। ठीक, तो ब्लड क्या है? स्लाइटली बेसिक इन नेचर, क्योंकि इसकी पीएच वैल्यू जो है वो है 7.4। और ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ब्लड की पीएच वैल्यू क्या होती है। चलिए आइए आगे बात करते हैं ब्लड के बारे में। आगे अगर हम बात करें ब्लड के बारे में, ब्लड में और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जैसे कि ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम या रक्त परिसंचरण तंत्र। ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम क्या होता है? जैसे हमें पता है कि हमारी जो बॉडी है उसमें ब्लड फ्लो करता है। वो जो ब्लड फ्लो करता है वो किस तरीके से करता है ये हम सबको पता है। ठीक, ब्लड जो फ्लो करता है वो कुछ वेसल्स के थ्रू करता है। वेसल्स जैसे कि आर्टरीज, या फिर वेसल्स की बात कहें तो वेन्स। आर्टरीज और वेन्स की हेल्प से ब्लड हमारी पूरी बॉडी में फ्लो करता है। कुछ आर्टरीज होती हैं, कुछ वेन्स होती हैं, कुछ रेड रंग की होती हैं, कुछ वॉयलेट कलर की होती है। इन सब की हेल्प से जब हमारी बॉडी में ब्लड सर्कुलेट करता है या वो ऑक्सीजन को एक जगह से दूसरी जगह ले सकता है, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालने में हेल्प करता है लंग्स की सहायता लेकर, तो वो जो सारा सर्कुलेटरी सिस्टम होता है वो क्या होता है? ब्लड का। और ब्लड के उस सर्कुलेटरी सिस्टम की अगर हम डिस्कवरी की बात करें तो वो विलियम हार्वे नाम का एक साइंटिस्ट था जिसने ब्लड के सर्कुलेटरी सिस्टम की डिस्कवरी की थी, और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। अगर हम बात करें आगे ब्लड ग्रुप सिस्टम की, तो अभी तो हम ये जस्ट इंट्रोडक्शन पढ़ रहे हैं, आगे जब हम ब्लड के बारे में पढ़ेंगे तो इन सारे टॉपिक्स को हम काफ़ी डीपली पढ़ेंगे। ठीक, ब्लड ग्रुप सिस्टम की बात करें तो जनरली हम सब लोगों ने देखा है ए बी, ए बी, ओ, तो इन सब ब्लड ग्रुप सिस्टम के बारे में हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। A blood group, B blood group, A B antigens के बारे में, एंटीबॉडीज़ के बारे में, यूनिवर्सल एक्सेप्टर के बारे में, यूनिवर्सल डोनर के बारे में, ये सब चीज़ें हमें ब्लड में पता चलती हैं। तो एक तरह से ब्लड की दो बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट हैं, ठीक, ब्लड सर्कुलेटरी और ब्लड ग्रुप सिस्टम। उसके बाद अगर हम बात करें तो ब्लड के अगर हम फंक्शंस की बात करें, ब्लड के फंक्शंस क्या है, ब्लड के जनरली जो फंक्शंस होते हैं, सबसे पहले तो ब्लड का काम ये होता है, मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड से रिलेट, ऑक्सीजन का फ्लो करवाना, कार्बन डाइऑक्साइड का फ्लो करवाना, हमारी बॉडी से एक तरीके से कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालना, क्योंकि जो कार्बन डाइऑक्साइड का ब्लड होता है वो एक तरह से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, और जो ऑक्सीजन कैरिंग ब्लड होता है वो क्या होता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है। तो इन दोनों का प्रोसेस हमारी बॉडी में चलता है और हमारी बॉडी का जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है एक तरीके से उसमें वो हेल्पफुल रहता है। तो ब्लड का काम जो होता है वो एक्सचेंज ऑफ गैसेस कराने का होता है, वो ओ टू और सी ओ टू का, ठीक। और अगर हम ब्लड के फंक्शंस की बात करें तो सिर्फ गैसेस ही नहीं, ब्लड और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनको हमारी बॉडी में एक पार्ट से दूसरे पार्ट में ले जाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है, जैसे कि हॉर्मोन्स, ठीक है। हमारी बॉडी में डिफरेंट डिफरेंट ग्लैंड्स होते हैं, ग्रंथियां होती हैं और उनसे तरह तरह के हार्मोन्स रिलीज होते हैं, ठीक है। कुछ हार्मोन ऐसे होते हैं जो खुशी के होते हैं, गम के होते हैं, या कुछ मतलब हर एक पार्ट से अलग अलग तरीके के हार्मोन्स रिलीज होते हैं। उन हार्मोन्स को एक जगह से दूसरे जगह पर ले जाने का काम हमारी बॉडी में किसका होता है, ब्लड का होता है। तो ब्लड के दो फंक्शन हमने यहाँ पे डिस्कस किए, कौन से, एक तो एक्सचेंज ऑफ गैसेस और दूसरा हार्मोन्स का एक जगह से दूसरे जगह पे ट्रांसफ़र होना, ठीक। आगे अगर हम ब्लड के फंक्शन की बात करें तो एक याद रखिएगा कि ब्लड जो है वो हमारी बॉडी का टेम्परेचर मेंटेन करने में भी हेल्पफुल होता है। तो ये कुछ बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शंस थे जो कि ब्लड के थे। आगे अगर हम बात करें तो हमारे पास क्या है, स्टडी ऑफ ब्लड। मैंने आपसे पहले भी कहा था लेक्चर में कि जब हम Biology पढ़ते हैं तो हर चीज़ की स्टडी के बारे में हमें पता होना चाहिए कि इस चीज़ को पढ़ रहे हैं तो इस चीज़ के को पढ़ने को क्या कहते हैं। कुछ टर्म्स भी मैंने डिस्कस करी थी आपसे, जैसे कि वायरोलॉजी, बैक्टीरियोलॉजी, ठीक। अब अगर हम बात करें स्टडी ऑफ ब्लड की, तो स्टडी ऑफ जो ब्लड होता है उसको हम क्या नाम देते हैं, हेमेटोलॉजी। क्या नाम देते हैं, हेमेटोलॉजी। एक्चुअली ये दो वर्ड से मिलके बना हुआ है, हेमेटिन कह सकते हैं और लोगोस कह सकते हैं, क्योंकि इन दोनों के कॉम्बिनेशन से हेमेटिन एक आयरन कंपोनेंट होता है। जैसे जैसे हम आगे पढ़ेंगे आपको समझ में आएगा कि वो क्या आयरन कंपोनेंट है या वो ब्लड के किस पार्ट में पाया जाता है, ठीक। उसकी वजह से जो ब्लड की स्टडी है, चलो अगर आपने हेमेटिन भी सुना, एटलीस्ट एच बी तो सुना ही होगा, हेमोग्लोबिन के बारे में सबने सुना है, तो उसी से ही रिलेटेड होता है ये। उस, उस कारण से ब्लड की जो स्टडी होती है उसको क्या बोलते हैं, हेमेटोलॉजी, ठीक। चलिए बात करते हैं एक और कंपोनेंट की। हमें पता है कि ब्लड की अगर हम बात करें ब्लड की विस्कोसिटी के बारे में, विस्कोसिटी कहें या फिर श्यनता कहें, ब्लड की विस्कोसिटी किस चीज़ पे डिपेंड करती है? देखो, ब्लड के कुछ कंपोनेंट्स होते हैं। ब्लड के जो कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे कि अगर हम बात करें ब्लड के दो मेन पार्ट्स की, तो ब्लड के दो मेन कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे कि होता है प्लाज्मा और होती हैं ब्लड कार्पसल्स। ठीक, अगर हम बात करते हैं ब्लड प्लाज्मा की, तो अगर हम प्लाज्मा की बात करें तो प्लाज्मा एक ऐसा पार्ट होता है ब्लड का, जैसे फॉर एग्जांपल हमने ब्लड देखा तो हमें सबसे पहले क्या दिखाई दिया ब्लड में? लिक्विड पार्ट दिखाई दिया, लिक्विड रेड रंग का ब्लड दिखाई दिया गया। अभी हम कलर की बात नहीं कर रहे हैं, ब्लड को जब हम देखते हैं तो हमें लिक्विड चीज़ दिखाई देती है। तो ब्लड का जितना लिक्विड पार्ट होता है उसको एक तरीके से हम क्या बोलते हैं? प्लाज्मा। ब्लड का प्लाज्मा पार्ट जो है दैट मीन्स कि हम ब्लड के लिक्विड पार्ट की बात कर रहे हैं। ठीक, ब्लड अगर हमारे पास हंड्रेड परसेंट है तो कुछ परसेंटेज प्लाज्मा की होगी और कुछ परसेंटेज ब्लड कार्पसल्स की होगी। तो जनरली फिफ्टी फाइव परसेंट जो होता है वो प्लाज्मा होता है, और अगर फिफ्टी फाइव परसेंट ये है तो फोर्टी फाइव परसेंट जो होता है वो जनरली ब्लड कार्पसल्स होती हैं, ब्लड सेल्स होते हैं। सुना भी होगा जैसे आपने आर बी सीज, डब्ल्यू बी सीज या ब्लड प्लेटलेट्स के बारे में। ठीक, तो अभी हम बात करते हैं ब्लड प्लाज्मा की। ब्लड प्लाज्मा की अगर हम बात करें, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि प्लाज्मा जो होता है वो एक तरह का ब्लड का लिक्विड पार्ट होता है। ठीक, अभी मैंने आपको क्या बताया था कि 55% अगर हम प्लाज्मा कंसीडर कर रहे हैं तो इस 55% में लगभग 92, 92% तो वाटर ही होता है। ठीक, और जो बाकी का बचा परसेंटेज है उसमें 6 से 7% तो क्या होता है, प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं, डिफरेंट तरह के प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं, ग्लूकोज प्रेजेंट होता है। तो इस तरीके से प्लाज्मा की कॉम्पोजिशन तैयार होती है। प्लाज्मा एक लिक्विड पार्ट ही है, मगर उस लिक्विड में भी कई तरीके के प्रोटीन पाए जाते हैं। उन प्रोटीन्स के बारे में भी हम आगे डिस्कस करेंगे। अगर हम बात करते हैं फंक्शन ऑफ प्लाज्मा की, तो फंक्शन ऑफ प्लाज्मा क्या होता है? अभी मैंने आपको कुछ फंक्शंस बताए थे ब्लड के, जैसे पहला फंक्शन क्या था, एक्सचेंज ऑफ गैसेस। ठीक, दूसरा फंक्शन क्या था, एक्सचेंज ऑफ गैसेस कराना, हमारी बॉडी के हर पार्ट तक उन गैसेस को पहुंचाना। ये फंक्शन हमने पढ़ा था ब्लड का, और एक तरीके से यही फंक्शन होता है प्लाज्मा का। अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट की, हमने हार्मोन्स के बारे में पढ़ा था कि एक पार्ट से दूसरे पार्ट पर अगर हमें हार्मोन्स को लेकर जाना है तो वो काम भी हमारा प्लाज्मा करता है। ठीक, और हमने बॉडी टेम्परेचर मेंटेन करने की बात की थी, तो एक तरह से ये सारे जो फंक्शंस होते हैं ये ब्लड के साथ साथ ब्लड के, अगर ब्लड के हैं तो ऑब्वियसली ब्लड के किसी ना किसी पार्ट के होंगे, तो ब्लड के जिस पार्ट के वो फंक्शन है वो पार्ट हम कंसीडर करते हैं प्लाज्मा को। डन, तो ये फंक्शंस किसके हुए, प्लाज्मा के। चलिए आगे बात करते हैं। अगर हम बात करें प्लाज्मा की। प्लाज्मा की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहली बात है परसेंटेज ऑफ प्लाज्मा। अभी मैंने आपको बताया है कि परसेंटेज कितनी होती है प्लाज्मा की, परसेंटेज होती है वो 55% होती है और इस 55% में से भी 90 से 92% तो वाटर होता है और लगभग सिक्स टू सेवन परसेंट जो है वो प्रोटीन होता है। ठीक, तो अगर हम प्रोटीन का नाम ले ही रहे हैं तो प्रोटीन की बात भी कर लेते हैं। प्लाज्मा में कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रोटीन पाए जाते हैं जिनका नाम होता है फाइब्रिनोजन, ग्लोब्यूलिन, एल्ब्यूमिन। ये कुछ तरीके के प्रोटीन हैं जो कि हमारे प्लाज्मा के अंदर पाए जाते हैं, जिसमें से फाइब्रिनोजन प्रोटीन जो होता है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोटीन है, बिकॉज एक तरीके से जो इसका काम होता है वो होता है ब्लड क्लोटिंग में हेल्प करना, रक्त का थक्का जमाने में मदद करना। जब हमें चोट लगती है तो किसी तरीके से ब्लड अगर बाहर आए तो कुछ टाइम बाद क्या होता है, रक्त का थक्का जम जाता है और उस थक्के को जमाने में, उस क्लोटिंग को करने में जो प्रोटीन हेल्पफुल होता है वो प्रोटीन होता है फाइब्रिनोजन। ठीक है, तो इस प्रोटीन की अगर हम बात करें तो देखिए आगे, वैसे जो ब्लड क्लोटिंग में हेल्पफुल होते हैं वो कुछ और भी प्रोटीन्स होते हैं, जैसे थ्रोम्बिन की हम बात करते हैं, प्रोथ्रोम्बिन की हम बात करते हैं, तो इस तरीके के कुछ प्रोटीन होते हैं। अभी हम जिसकी बात कर रहे हैं वो है फाइब्रिनोजन। अब देखिए अगर हम फाइब्रिनोजन की बात करते हैं, मैंने अभी आपको क्या बताया कि प्लाज्मा में लिक्विड होता है, ठीक, और प्लाज्मा में एक प्रोटीन पाया जाता है फाइब्रिनोजन। अगर उस प्लाज्मा में से हम उस फाइब्रिनोजन पार्ट को बाहर निकाल दें तो जितना वो लिक्विड बचता है उस लिक्विड को हम क्या बोलते हैं, सीरम। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अगर हम प्लाज्मा में से फाइब्रिनोजन नाम के उस प्रोटीन को बाहर निकाल देते हैं तो जो कंपोनेंट हमारे पास आता है वो क्या होता है, सीरम। ठीक है, सीरम वो चीज़ है जो प्लाज्मा में से फाइब्रिनोजन के बाद हमें मिलती है। ओके, याद रखिएगा इस क्वेश्चन को, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए अब बात करते हैं ब्लड के जो नेक्स्ट कंपोनेंट थे उसकी। ब्लड का जो अगला कंपोनेंट है, जैसे हमने एक तो बात की थी किसकी, प्लाज्मा की, जो दूसरा कंपोनेंट है ब्लड का वो है ब्लड कार्पसल्स, जिनके परसेंटेज भी हमने पढ़ी थी। अगर परसेंटेज प्लाज्मा की कितनी थी 55, तो परसेंटेज कार्पसल्स की कितनी हो गई 45%। ब्लड कार्पसल्स की बात करें या रक्त कणिकाओं की बात करें तो जो तीन रक्त कणिकाएं बहुत महत्वपूर्ण होती हैं, बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं ब्लड कार्पसल्स में, उनका नाम क्या है, आर बी सीज, लाल रक्त कोशिकाएं, डब्ल्यू बी सी सफ़ेद रक्त कोशिकाएं और ब्लड प्लेटलेट्स। ठीक, ब्लड प्लेटलेट्स एक्चुअली जो अभी हम बात कर रहे थे ना फाइब्रिनोजन प्रोटीन की, जो क्लोटिंग में हेल्पफुल करता था, एक्चुअल में प्लेटलेट्स से ही हम वो चीज़ें रिलेट करके पढ़ेंगे कि क्या प्रोथ्रोम्बिन होता है, क्या थ्रोम्बिन होता है, जो कि ब्लड क्लॉट कराने में हेल्प करते हैं। ठीक, अब एक चीज़ ध्यान रखिएगा, मैंने आपको पहले भी बता, मैं बात कर रही थी कि ब्लड विस्कोसिटी के बारे में। ब्लड की अगर हम विस्कोसिटी की बात करें, ये एक्चुअल में ब्लड का एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है। जैसे कि ब्लड की पीएच वैल्यू होती है, ब्लड का अपना एक, एक उसकी प्रॉपर्टी होती है, हम कह सकते हैं विस्कोसिटी कहें या श्यनता कहें, ब्लड की क्या विस्कोसिटी होती है वो एक्चुअल में डिपेंड करती है कि ब्लड के अंदर पाए जाने वाले सेल्स का कितना अमाउंट होता है। कई बार ऐसे होता है कि ब्लड में पाए जाने वाले सेल्स का अमाउंट ज़्यादा होता है, कई बार कम होता है। तो ब्लड में पाए जाने वाले जो ये सेल्स हैं, इन सेल्स की कितनी परसेंटेज है, ये सेल्स का कितना अमाउंट है, वो हमें बताता है ब्लड की विस्कोसिटी के बारे में। ब्लड की शयनता ज़्यादा होगी, उसकी विस्कोसिटी ज़्यादा होगी या कम होगी, वो चीज़ किस पे डिपेंड करती है, सेल्स के अमाउंट पे। और उसको हम बोलते हैं ब्लड की जो, जो सेल्स की परसेंटेज होती है या जितना सेल का अमाउंट पाया जाता है, उसको हम एक वर्ड से डिनोट करते हैं विच इज़ हेमोक्रिट। हेमोक्रिट एक वर्ड होता है जो कि मतलब सेल्स की जितनी परसेंटेज होती है, जिसको हम उस परसेंटेज को अगर हम डिफाइन करें कितना अमाउंट सेल का प्रेजेंट होता है, उसको हम बोलते हैं हेमोक्रिट। याद रखिएगा, इस नाम को भूलिएगा मत, हेमोक्रिट। ठीक, उसके बाद अगर हम बात करें आरबीसीज की, डब्ल्यूबीसीज की या प्लेटलेट्स की, इनका अगर हम बात करते हैं ना आरबीसीज, डब्ल्यूबीसीज और प्लेटलेट्स की, तो इनके बायोलॉजिकल नेम भी होते हैं। कुछ बायोलॉजिकल नेम होते हैं जो कि जैसे कि अगर हम बात करें आरबीसीज की, ठीक, तो आरबीसीज का एक बायोलॉजिकल नेम होता है जिसको हम बोलते हैं इरेथ्रोसाइट। ठीक, आरबीसीज का बायोलॉजिकल नेम है इरेथ्रोसाइट। अगर हम डब्ल्यूबीसी की बात करते हैं तो डब्ल्यूबीसी का नेम होता है ल्यूकोसाइट। ठीक, ब्लड प्लेटलेट्स की बात करते हैं तो ब्लड प्लेटलेट्स का बायोलॉजिकल नेम होता है थ्रोम्बोसाइट। ठीक, साइट से हमारा मतलब है, याद रखिएगा मैंने आपको पहले भी बताया था कि हमारी बॉडी में जो सबसे छोटा पार्ट होता है उसको हम सेल बोलते हैं। ठीक, सेल की बात कर रहे हैं तो अगर हम सेल के बारे में पढ़ेंगे तो उसकी स्टडी को हम क्या बोलते हैं, साइटोलॉजी। ठीक, सेल की स्टडी को साइटोलॉजी अगर हम बोल रहे हैं तो अगर हम इन तीनों के जो बायोलॉजिकल नेम है, चाहे वो इरेथ्रो है, ठीक, चाहे वो ल्यूको है या चाहे वो थ्रोम्बो है, उन तीनों के पीछे ही हम साइट यूज़ कर रहे हैं। दैट मीन्स ये तीनों किससे रिलेट हैं, कोशिकाओं से रिलेट हैं, सेल से रिलेट हैं, तभी इनके पीछे हमने क्या लगाया है, साइट लगाया है। और इन तीनों के बायोलॉजिकल नेम जो है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। याद रखिएगा कि इन तीनों के बायोलॉजिकल नेम क्या है, क्योंकि इन तीनों के बायोलॉजिकल नेम आपको पता होगा तो आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा उसको अटेम्प्ट करना। तो आगे आने वाली वीडियो में हम जिस टॉपिक्स के बारे में पढ़ेंगे वो है आर बी सीज, डब्ल्यू बी सीज और प्लेटलेट्स के बारे में। इनकी डिटेल डिस्कशन हम अपने आगे आने वाली वीडियोस में पढ़ेंगे। याद रखिएगा कि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा और हमारी वीडियोस को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ठीक, थैंक यू।